सकल सुमंगलदायक गणनायक महाराज, सिद्धि सदन मंगल करन पूरन की जय काज। दोस्तों, श्री गणेश जी का नाम लेते हुए हम यह वीडियो प्रारंभ करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको यह बताएंगे कि जो हमारे गार्डन के पौधे हैं उन्हें हमको बार-बार नर्सरी से नहीं ख़रीदना चाहिए। एक बार पौधा ख़रीद के लाइए और उन्हें कटिंग से तैयार करिए। ऐसे तमाम पौधे हैं जिन्हें हम कटिंग से तैयार कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, हमने ये कुछ कटिंग ग्रो किया है, ये आपके सामने है। ये देखिए, ये coleus की कटिंग है। ये देखिए, ये कटिंग आपको दिखाई दे रही है, ये पेडिलेंथस है। यहीं बगल में देखिए, ये देखिए हमने ये मोरपंख की कटिंग ग्रो किया है, ये मोरपंख हो गई। ये देखिए डाइफिन बाचिया, इसका पौधा काफ़ी महंगा मिलता है। ये देखिए हमने डाइफिन बाचिया को ये इसकी स्टेम की कटिंग से उगाया है। देखिए ये डाइफिन बाचिया का ये भी पौधा, ये देखिए इसी एक ही गमले में हमने तीन पौधे डाइफिन बाचिया के उगाए हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको मुफ्त में घर पे पौधे तैयार करने की विधि बताएंगे और इस क्रम में हम उगाएंगे। ये देखिए coleus, ये coleus plant. Coleus plant को दोस्तों उगाना बहुत ही आसान है। ये देखिए coleus plant को उगाने के लिए इस तरह की हम कटिंग लेते हैं। ये कटिंग, कोई एक कटिंग आपको दिखाएं। ये देखिए कटिंग, ये इसकी साइज़ पाँच छः इंच का लेना है। इसके पूरी पत्तियों को तोड़ देना है और ऊपर में केवल इसकी टिप्स को दो तीन पत्तियां रखिए और इस तरह से देखिए आप इसको जो निचला हिस्सा है इसे तिरछा कट काटना है। दोस्तों इस तरह से कटिंग तैयार कर लीजिए। ये देखिए हमने आठ दस कटिंग तैयार कर लिया है। अब इन cuttings को हमें ग्रो करना है। दोस्तों कटिंग को ग्रो करने के लिए हमको कुछ भी इसमें रूटिंग हार्मोन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यह हमारी coleus की कटिंग बिना रूटिंग हार्मोन्स के चल जाती है। दोस्तों तो इस तरह से हम कटिंग ले लेंगे, इसके नीचे की पत्तियों को साफ़ कर लेंगे। पत्तियों को साफ़ करने के बाद देखिए कोई एक गमला लेते हैं कटिंग उगाने के लिए। ये हमने गमला लिया है आठ इंच का और इसे मिट्टी भर के तैयार कर लिया है। दोस्तों coleus की कटिंग को उगाने के लिए मिट्टी कैसे लें, इसके बारे में हम आपको बता देते हैं। देखिए हमने मिट्टी तैयार किया है और यह मिट्टी हमको एकदम से वेल ड्रेन्ड और भुरभुरी मिट्टी बनाना है। दोस्तों कटिंग लगाने के लिए जो मिट्टी हम तैयार करते हैं तो इसमें अगर आप केवल बालू में उगाएंगे तो जड़ें जल्दी बन जाती हैं, लेकिन हम जो उगाते हैं तो हम उगाते हैं, ये हमारी जो सॉइल मीडिया है इसमें हमने लिया है, ये एक हिस्सा मिट्टी का है, एक हिस्सा बालू, कोकोपीट, धान की भूसी और हमने इसमें एक हिस्सा गोबर की खाद मिलाया है। क्योंकि अगर हम कटिंग को केवल अगर उगाएंगे बालू में तो बालू में उगाने के बाद हमें बहुत जल्दी कटिंग को रिपार्ट करना पड़ता है। अगर ज़्यादा दिन तक हम बालू में कटिंग को छोड़ देते हैं दोस्तों तो उसमें पोषक तत्व तो नहीं मिलते हैं और बाद में हमारी कटिंग ख़राब होने लगती है। तो इसलिए जब भी कटिंग उगाइए तो जो हम सॉइल मीडिया बता रहे हैं इस तरह की मिट्टी आप तैयार करिए। देखिए कितना भुरभुरी, कितनी अच्छी मिट्टी हमने तैयार किया है। तो दोस्तों कटिंग उगाने में सबसे बड़ी चालाकी और सबसे बड़ी बुद्धिमानी की बात मिट्टी बनाने की है। मिट्टी अगर आप सही बनाएंगे तो आपका एक भी कटिंग सूखेगी नहीं, आपकी सारी कटिंग चलेगी। तो इस तरह से दोस्तों मिट्टी को हम गमले में भर लेते हैं। गमले का ड्रेनेज होल चेक कर लेते हैं। ड्रेनेज होल को किसी पत्थर के टुकड़े से या टूटे गमले के टुकड़े से बंद कर देते हैं। वेल ड्रेन्ड मिट्टी इसमें भर लेते हैं। मिट्टी भरने के बाद इस तरह से दोस्तों मिट्टी को समतल कर देंगे और इसमें हम कोई खुरपी लेकर के देखिए इस तरह से होल बनाएंगे। दोस्तों देखिए इस तरह से हम अपनी सारी कटिंग को लगा लेंगे और कटिंग लगाने के बाद इसमें डालते हैं पानी। दोस्तों देखिए ये कटिंग हमने एक महीना पहले ग्रो किया था और आप इस कटिंग को देख सकते हैं, इसकी कितनी बढ़िया ग्रोथ है और कितनी अच्छी रूट निकली हुई है। तो दोस्तों इस तरह से आप coleus की कटिंग लगाइए। दोस्तों देखिए इसमें कटिंग में अपने लास्ट में डाल देंगे थोड़ा थोड़ा पानी। इस तरह से बस हल्का पानी डालेंगे जिससे कि नमी मेंटेन हो जाए। दोस्तों देखिए हमने ये पानी डाल दिया है, इसे छाया वाले स्थान में कहीं पे रखेंगे, अभी धूप में नहीं रखेंगे, चार पाँच दिन के बाद धूप में निकाल देंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप कटिंग लगाइए और जैसा हमने पहले आपको अपडेट दिखाया है, ये देखिए मेरा कितना अच्छा जड़ बना हुआ है। दोस्तों हम तमाम पौधे तैयार करते हैं और कुछ पौधे अपने गार्डन में लगाते हैं और तमाम पौधे अपने जान पहचान वालों को बांटते रहते हैं। तो दोस्तों इस तरह से पैसा नुकसान मत करिए, आप तमाम पौधे जिन्हें आप उगा सकते हैं अपने गार्डन में उगा लीजिए। और ये coleus की कटिंग तो एकदम से आसान है, कैसा भी एकदम से न्यू गार्डनर कोई भी लगा देगा, ये कटिंग लग जाती है। तो दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आगे फिर किसी वीडियो में आपसे सभी, आप सभी से मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।